नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel maths with amar jha में। इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का मिशन गणित का दिनांक 19 जनवरी 2024 का पुनरावृत्ति कार्य पत्रक रेखाएँ व कोण, that means chapter number 6 को लेकर के उपस्थित हूँ। हमने इसमें देखा था जो कि वर्टिकली अपोजिट एंगल जिसे शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं वो बराबर होता है। ये और ये शीर्षाभिमुख कोण कहलाता है, ये और ये शीर्षाभिमुख कोण यानी वर्टिकली अपोजिट एंगल कहलाता है। फिर देखा था जो कि लीनियर पेयर रैखिक युग्म, जैसे कोई दो या दो से अधिक कोण मिलकर के 180 डिग्री यानी सरल रेखा बनाता है तो उसका माप 180 होता है, यानी ए और बी है, उस दोनों को जोड़ेंगे तो ये एक सौ बीस हो, एक सौ अस्सी हो जाएगा, 180 डिग्री। इसी तरह इसमें हम देखेंगे जब दो रेखा समांतर होती है और एक रेखा इसे दो अलग-अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है दोनों को, जो जब ये और ये पैरेलल लाइन है, एल है, एल है और एम है, और ये एन को हम तिर्यक छेदी रेखा यानी ट्रांसवर्सल लाइन कहेंगे। ये और ये पैरेलल है यानी समांतर है, और ये ट्रांसवर्सल जैसे जिसको हिंदी में तिर्यक छेदी रेखा कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये कोण और ये कोण एकांतर कोण होता है, एकांतर कोण, और ये कोण और ये कोण संगत कोण होता है। ये जो है संगत कोण है, करस्पॉन्डिंग एंगल, और ये कोण और ये कोण जो होता है एकांतर अंतः कोण, यानी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। और ये कोण और ये कोण जो होता है interior angle of same side, ये जो ये कोण और ये कोण कहलाता है interior angle of same side, या एक ही ओर के दो अंतः कोण। तो देखिए एकांतर कोण, शीर्षाभिमुख कोण, एकांतर कोण और संगत कोण, ये तीनों बराबर होता है। लेकिन एक ही ओर के दो अंतःकोणों का योग 180 होता है। Interior angle of same side जो होता है वो sum of interior angle of same side 180 होता है और रैखिक युग्म भी 180 डिग्री होता है। आइए इसी पे आधारित सवाल है। यहाँ पे सवाल दिया, यदि L और M यानी ये L है और M है समांतर है तथा M और N, M और N भी समांतर है, कोण दो की वैल्यू 70 डिग्री दिया हुआ है, तो कोण एक और कोण तीन की वैल्यू निकालने के लिए कह रहा है। यानी ये दिया हुआ है L और M एक दूसरे के पैरेलल हैं और M parallel है N का, तो एंगल एक और एंगल तीन निकालना है जब एंगल दो की वैल्यू 70 डिग्री दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे एंगल वन पहले इसमें और इसमें रिलेशन देखिए, L L parallel to M है और तो क्या होगा, angle one is equal to angle two. कैसे होगा, इसको कहेंगे ये कोण और ये कोण जो है एकांतर कोण है, एकांतर कोण बराबर होते हैं, यानी alternate interior angle are equal. तो एंगल दो की एंगल एक की वैल्यू सत्तर डिग्री हो गया क्योंकि एंगल दो बराबर सत्तर डिग्री दिया हुआ था। अब ये कोण और ये कोण क्या हो जाएगा, नब्बे, ये जो हो जाएगा सत्तर डिग्री, क्योंकि ये और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाएगा। और आपको दिया हुआ एम पैरेलल टू एन दिया हुआ है। तो देखिए एंगल तीन प्लस एंगल सत्तर बराबर में हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। क्यों हो जाएगा? एक ही ओर के दो अंतःकोण, एक ही ओर के दो अंतःकोण का योग। तो इस तरह से एंगल तीन की वैल्यू क्या हो जाएगा? एंगल तीन बराबर में हो जाएगा 180 डिग्री माइनस ये घट जाएगा माइनस सेवेंटी डिग्री, यानी 110 डिग्री। तो इस तरह से एंगल एक बराबर में हो गया एंगल एक बराबर में सत्तर डिग्री और एंगल दो बराबर में एंगल तीन बराबर में 110 डिग्री। यही आंसर पूछा। नेक्स्ट सवाल नेक्स्ट सवाल है, in figure A B is parallel to C D, यानी ये इसके पैरेलल है, and C D is parallel to E F, ये इसके पैरेलल है। तो E A is perpendicular to A B, ये ई ए है, ई और ए ये परपेंडिकुलर है, यानी ये 90 डिग्री है। तो हमें ज्ञात करना है एक्स वाई जेड और बी ई एफ। तो एक्स वाई जेड देखिए कहाँ पे है, ये दिया हुआ एक्स, ये वाई और जेड, और साथ में बी ई और एफ दिया हुआ है पचपन डिग्री। तो हम आइए ज्ञात करें इसको। देखिए ये नब्बे डिग्री दिया हुआ है, यहाँ पे आ, ये 55 डिग्री दिया हुआ है और C D is parallel to E F है, सी डी ई एफ के पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल हो जाएगा। तो एंगल वाई प्लस एंगल पचपन डिग्री बराबर में हो जाएगा 180 डिग्री। क्यों हो जाएगा? Interior angle of same side, यहाँ पे लिखे interior angle of same side.
तो इस तरह से y की वैल्यू हो जाएगा 180 डिग्री माइनस पचपन डिग्री बराबर में 135 डिग्री, एक सौ पच्चीस डिग्री। और जितना y होगा उतना ही x होगा, क्योंकि C parallel to D दिया हुआ, यहाँ पे आपको C D parallel to E F दिया हुआ है और A B parallel to A B parallel to C D दिया हुआ है। यहाँ पे A B parallel to C D है, तो एंगल x बराबर में एंगल y हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? ये करस्पॉन्डिंग एंगल है, ये करस्पॉन्डिंग एंगल है। एंगल सॉरी x is यहाँ पे लिखे x is equal to Y बराबर क्यों होगा? करस्पॉन्डिंग एंगल, संगत कोण से। तो x की वैल्यू x बराबर में y की वैल्यू हमारे पास तो आया, हमने निकाला है यहाँ पे 125 डिग्री, तो ये हो गया 125 डिग्री। अब चलते हैं z की तरफ, यहाँ पे z दिया हुआ है। अब देखिए ये पैरेलल, ये और ये पैरेलल है और ये इस पे परपेंडिकुलर है, तो यानी ये 90 डिग्री है, तो ये भी 90 डिग्री होनी चाहिए। लिख सकते हैं, इसमें लिख सकते हैं एंगल x plus में एंगल, इसको कई तरीके से निकाल सकते हैं, इससे भी निकाल सकते हैं। देखिए त्रिभुज ए डी बी ई में ये पच, ये इसके ये और ये पैरेलल है, तो ये जितने डिग्री का एंगल होगा उतना ही डिग्री ये भी होगा। तो लिख हो जाएगा इसका नाम एंगल ए बी और ए बी ई बराबर में पचपन डिग्री। कैसे हुआ? एकांतर कोण से, एकांतर कोण ये पचपन हो गया, ये नब्बे डिग्री दिया हुआ है, तो ये तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होगा। तो लिखेंगे angle X, angle Z plus ninety degree plus में एक सौ, सॉरी पचपन डिग्री बराबर में 180 डिग्री होना चाहिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग। यहाँ पे त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तो z बराबर में हो जाएगा 180 डिग्री माइनस में ये इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाता है नौ पाँच चौदह एक सौ पैंतालीस डिग्री, जिसको घटाने पे ये आता है 35 डिग्री। तो z की वैल्यू एक पैंतीस डिग्री आएगा। दूसरा ये, दूसरे तरीके से इससे भी कर सकते, ये 90 डिग्री और ये, ये 90 डिग्री दोनों मिल एक, एक ही ओर के दो अंतःकोणों का योग 180 होता है। तो 55 डिग्री प्लस एक्स बराबर में, प्लस जेड बराबर में होता है 90 डिग्री, तो जेड बराबर में 90 डिग्री माइनस 55 डिग्री, तो जिसको घटाते तो 35 डिग्री आंसर आता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है in the given figure find the value of angle C if the line L और N parallel to each other, यानी ये एक दूसरे के पैरेलल है, ये इसके पैरेलल दिया हुआ है, तो हमें ये एंगल ज्ञात करना है। तो उसके लिए आपको एक कंस्ट्रक्शन करना होगा, इसके बीच एक पैरेलल लाइन डालना होगा। ये मान लेते हैं एल है जो कि A B parallel to A B parallel to L parallel to M, ये हो जाएगा। तो देखिए इसका वैल्यू और इसका वैल्यू 180 हो जाएगा। इसका नाम भी दे सकते हैं या मान लेते हैं इसको x और इसको y। तो हमें x plus Y निकालना है। 180 डिग्री 120 डिग्री प्लस x बराबर में हो जाता है 180। ये कैसे होता है? एक ही ओर के अंतःकोण। तो इस तरह से x बराबर में हो जाता है 180 डिग्री माइनस एक्स बराबर माइनस 120 डिग्री, तो ये हो जाता है 60 डिग्री। और ये एंगल और ये angle, angle y is equal to angle मतलब 60 डिग्री हो जाएगा। क्यों होगा? ये होगा एकांतर कोण से, तो x plus y angle C बराबर में x plus Y बराबर में x की वैल्यू 60 डिग्री प्लस y की वैल्यू 60 डिग्री, तो ये 120 डिग्री हो गया। ये था आज का वर्कशीट। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।